नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी वित्रों का एक बर फिर से चारक की नीति के एक और ग्यान बर्धक और महत्व पूरण वीडियो में दोस्तों महिलाओं की पांच भूख जो कभी कम नहीं हो सकती, यहां तक की हीरे मोती भी कम पड़ जाते ही अगर आप जानेंगे कि महिलाओं की पांच भूख ऐसी कौन सी हैं जो कभी कम नहीं होने बली तो आप चाउक जाएंगे दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि महिलाओं की पांच भूख ऐसी कौन सी हैं जो कभी कम हो ही नहीं सकती पुरानी माननताओं के अनुसार, आज हम महिलाओं में जिस भूख के बारे में बात करने बले हैं, उसे जानकर आपके भी पैरो तले से जमीन ही खिसक जाएगी, यहां तक कि इस भूख के आगे महिलाओं को हीरा मोती भी कम लगता है, ऐसे में हम यह जानती हैं कि महिलाओं मे बहाँ पांच ऐसी भूग कौन से हैं जो कभी कम नहीं होती बलकि इसे पाने पर उनकी भूग और बढ़ जाती है तो चलिए दोस्तों आज हम आपको महिलाओं की इन पांच भूग के बारे में जराब विस्तार से जयानकारी देंगे लेकिन उससे पहले किरपे आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों नमबर एक है सरंगार करना दोस्तों भले ही महिला का सरंगार पर अधिकार हो और इसके बगैर वो अधूरी मानी जाती हो सरंगार महिलाओं की खूपसूरती बढ़ाने के साथ साथ उनकी इज्जत भी बढ़ाता है लेकिन क्या आप जानते ही महिलाओं की ये भूख कभी कम नहीं होने बाली बलकि इनकी भूख और बढ़ जाती है और मित्रों नमबर दो है संबंध इच्चा दोस्तों पूरसों के मुकाबले ये रुची भी महिलाओं में सबसे अधिक पाई जाती है ऐसे में कहा जाता है कि बढ़ती उमर के साथ साथ महिलाओं की ये भूख कभी कम नहीं होने बाली बलकि और बढ़ जाती है और मित्रों नमबर तीन है चारक के नीति के अनुसार महिलाएं खाने के मामले में पूरसों से बहुत ज्यादा तेज होती है इस बात से तात पर रहे कि महिलाओं को मर्दों की तुलना में अधिक भूख लगती है आचारे-चारे के नीति के अनुसार महिलाओं में यह दोनों भूख कभी कम नहीं हो सकती धन की लालसा, पुरुसों के अपेच्छा महिलाओं में ज्यादा होती है। बही जीवन की लालसा और धन की इच्छा यह दोनों भूग, महिलाओं में कूट कूट कर भरी होती हैं, जो की कभी कम नहीं हो सकती। और मित्रों नमबर पाँच है दोस्तों महिलाएं जब तक इधर की उधर ना लगा दे तब तक उन्हें सांती नहीं मिलती महिलाओं के पेट में छुपा गहरा राज भी आग की तरह फैल जाता है जो की या भूख उनकी कभी भी कम नहीं होती है मित्रों यदि आप महिलाओं के बारे में इन बातों को नहीं जानते ही तो आप कभी भी जीवन में एक सफल बेक्ति नहीं बन पाएंगे क्योंकि दोस्तों साधी सुदा जीवन में पती और पत्नी को एक दूसरे की बाते हमेशा समझनी चाहिए यदि नहीं समझेगे तो आपका रिता बिगर जाएगा और आप बहुत जल्दी एक आमेर आदमी से एक गरीब आदमी बन जाएंगे इसलिए मित्रों साधी सुदा जीवन में एक दूसरे की बातें दोनों को ही अच्छे से और बहतर ढंक से समझनी चाहिए